श्री कृष्ण कन्हैया लाल की, श्री निजानंद स्वामी की, श्री प्राणनाथ प्यारे की।
महामत चोए मोधणी मूंखे बड़ी ॾेखारई रांद। कर मूंसे मिठियूं ॻाल्हियूं मुंहिंजा मिठड़ा मियाँ कांद।
मुंजा मीठड़ा मियाँ कांध। श्री कृष्ण कन्हैया लाल की।
जय।
वैसे तेरहवां प्रकरण पूरा होता है तो सिंधी भाषा की वाणी तो पूरी हो ही जाती है। चौदहवां, पंद्रहवां और सोलहवां तीन प्रकरण हैं। ये सिंधी में आए हुए प्रकरणों का ही अनुवाद है। तो उनमें से एक आशिक के गुनाह का प्रकरण था, तो उसका ये अनुवाद, उसमें सिंधी में भी तैंतीस चौपाइयाँ थी, तो हिंदी में भी तैंतीस चौपाइयाँ हैं। उसी के चौपाई टू चौपाई अनुवाद है। वैसे बात तो आई गई है और हिंदी में सरल भी है। सुनो रूहें अरस की जो अपनी Vitak, तो हे परमधाम की आत्माओं, आप अपनी Vitak, अपने वृत्तांत को सुने। जो हमसे लटी भई ऐसी करे न कोई मुतलक। लटी का अर्थ विपरीत, उल्टी, वो लटी तो वो हट गया तो लटी रह गया, तो इस प्रकार से वो मूल रूप से उल्टी, ये समझना चाहिए। जो हमसे लटी भई, जो हमसे ऐसा विपरीत कार्य हुआ, ऐसी करे न कोई मुतलक, ऐसा कार्य कोई भी निश्चित रूप से नहीं करता है। कहूँ तिन का बेवरा सुनियो कानो दोए। हमने क्या उल्टी बातें की, विपरीत बातें, तो उसका विवरण मैं बताता हूँ, उसको दोनों कानों से सुनो। कहने का तात्पर्य अंदर से भी सुनो, सुनियो आत्मा के श्रवण, तो इस प्रकार से कह रहे, केवल बाहर से नहीं अंदर से भी सुनो। ये देखा मैं सहूर कर, तुम भी सहूर की जो सोए। मैंने इसको बहुत विचार करके देखा, बहुत विवेक को प्रकट करके फिर इस पर विचार किया, तो तुम भी इस पर विचार करो। पीछे जो दिल में आवे साथ के, आप न करेंगे सोए।
फिर जिसके मन में जैसा आ जाए, कोई विचार करें, समझें, उसके बाद में उसको तो समझ में आ जाए तो जैसा ठीक लगेगा ऐसा करेंगे ना। तो सबकी रीत बात थोड़ी थोड़ी अलग होगी, किंतु समझ बहुत आवश्यक है। फिर अपने जैसे दिल में आएगा वैसे करेंगे। भूली रोवे तहके का गए हाथ पटकते रोए। यदि कोई भूल करेगा तो क्या होगा, रोवे तहकी को निश्चित रूप से रोएंगे और गए हाथ पटकते रोए, हाथ मसलते हुए रोते हुए उनको समय व्यतीत करना पड़ेगा। तो इस वास्ते क्यों भूलिए हाथ आए अवसर, इसलिए भूलें क्यों, भूल क्यों करें करना। अब अपने हाथ पर अवसर है, अवसर आया हुआ है, अपने हाथ पर है, उसको जाने नहीं देना चाहिए। जो पीछे जाए पछतावना, क्यों आगे देखना चले नजर। यदि पीछे जाकर के पछताना पड़े तो ऐसा कार्य क्यों करें, पहले से ही हम देख करके न चलें, पहले से देख कर न क्यों न चलें, तो इसलिए पछताने का कार्य ही ना करें। अपनी गिरो आशिक कहावत है मीने इन, तो मीने इन का मतलब यहाँ पर, इनमें, तो दुनिया में, दुनिया में जो अपना समूह है, गिरोह सम, गिरोह समूह, वो आशिक अनुरागिणी आत्माओं का है। चलना देख कहता हूँ ए अकल दई तुम्हें किन, तो किंतु अपना परमधाम की आत्माओं का चलना का तात्पर्य चाल चलन व्यवहार, उसको देख करके, आचरण इसको देख करके मैं तुम्हें कह रहा हूँ, ए अकल दई तुम्हें किन, तो ये बुद्धि तुमको किसने दी। तो एक तरफ तो ब्रह्म आत्मा कहलाते हैं और दूसरे तरफ आचरण बिल्कुल सही नहीं है, तो ऐसी बुद्धि किसने दी है। लेनी हकीकत हक की और देनी इन लोकन, तो राज्य की बातें लेनी है, राज्य की बातें जान करके, राज्य का सुख लेकर के और दूसरों को बता दें, और तो वो ठीक नहीं है। आशिक को ए उलटी जो करता है आपन, आशिक को, आशिकों को ए उलटी, इससे ये समझना चाहिए आशिक के लिए उल्टा कार्य नहीं है, उल्टा कार्य ये उल्टा कार्य आशिक के लिए शोभा नहीं देती है, जो करता है आपन जो अपने करते हैं। मीठा गुज मासूक का कहूँ आशिक कहे न कोई, कोई भी अनुरागिणी आत्मा वो प्रियतम धनी के जो मधुर सुख हैं, तो उनके साथ के जो मिठास से आनंद है उनके सानिध्य का, तो वो बातें दूसरों को नहीं कहती है। पड़ोसी भी ना सुने यूं आशिक छिपी रोए। तो यदि प्रियतम से वियोग होता है तो पड़ोसी भी ना सुने, तो इस प्रकार से वो अनुरागिणी है, वो रोती है। उसको रोना आए वियोग में तो वो पड़ोसी को भी पता ना चले, उस प्रकार से तो वो रोती है। आशिक कहिए तिनको जो हक पर होए कुर्बान। आशिक उनको ही कह सकते हैं जो पूर्ण ब्रह्म परमात्मा के प्रति समर्पित होते हैं, अपने धनी के प्रति। सौ भाते मासुक के सुख गुजर लेवे सुभान। सौ भाते, सौ प्रकार से अपने धनी के सुख लेना हो तो अनेकों प्रकार से सुख लेती है। जो पड़े कसाला कोटक पर कहे न किन को दुख, करोड़ों दुख भी आ जाए तो भी वो किसी को बताते नहीं है मुझे ये तकलीफ है। किसी सो ना बोला ही छिपावे हक के सुख। और परमात्मा तो क्या है, कभी दुख का अनुभव हो रहा होता तुरंत सुख का अनुभव भी होता है। तो ये बातें किसी को नहीं बताएंगे, क्योंकि बताएंगे तो भी विश्वास नहीं होगा। तो इसलिए तो वो सुख छिपाती है। सुख गुज लेवे हक के रहे सोहबत मोमिन। पूर्ण ब्रह्म परमात्मा के गुप्त सुख लेकर के, गुप्त सुख का तात्पर्य एकांत सुख कहें उनको, जो भी जिस जब भी पूर्ण ब्रह्म परमात्मा का अनुभव होता हो तो ऐसा सुख लेकर के रहे सोवत मोमिन। यदि ब्रह्मात्माओं के साथ में भी रहते हों, दूसरी आत्माओं के साथ में, तो भी सुख लेते हैं, तो दूसरों को नहीं बताएंगे, ये कहना चाह रहे हैं। अपना गुज मासुक का कबो कहे न आगे कि न। धामधनी से क्या सुख मिला है, कितना आनंद मिला है, वो दूसरों को नहीं बताएंगे। दर्शन होते हों, कुछ उनकी बातें सुनने को मिलती हो, तो वो दूसरों को नहीं बताएंगे। तो वो ये अनुरागिणी आत्माओं का ये स्वाभाविक रूप से होता है, जिनको पता है तो वो ऐसा ही करते हैं। तीन आगे भी ना कहे जो हक के खबरदार। जो राज्य के प्रति सचेत हैं तो राज्य के बातों को समझते हैं, उनके सामने भी वो सारी बातें नहीं कहेंगे। पर कहा कहूँ मैं तिन को जो बाहर करे पुकार, किंतु हम उनकी क्या बात करें जो बाहर पूरी दुनिया में ढिंडोरा पीट पीटते रहते हैं, मुझे ये हो गया वो हो गया, हुआ थोड़ा होगा तो भी बहुत करके बताएंगे। तो ये सब दिखावा दम्भ ऐसा नहीं होना चाहिए। अनुरागिणी आत्मा ऐसा काम नहीं कर सकती, ये सबसे बड़ी भूल है। तो ये पूरा प्रकरण भूल का इसी के लिए कह रहे हैं। हक बोलावे शरत पर अपने रहने चाहे इत धामधनी, तो अपने वचन के आधार पर बुलाते हैं कि अब तुम आओ परमधाम में जागृत हो जाओ, और हम अभी भी दुनिया में रहना चाह रहे हैं। लेवे गुज मासुक का कहे दुनिया को हकीकत, और धामधनी के सुख को थोड़ा बहुत प्राप्त करके और वो दुनिया को कहने लग जाते हैं। ऐसी आसुक कबू ना करे, पीछे रहे बुलावते हक। यदि अनुरागिणी आत्मा हो तो वो ऐसा कभी कर ही नहीं सकती है, तो कैसा काम नहीं कर सकती। तो पूर्ण ब्रह्म परमात्मा बुलाएं तो वो पीछे रह जाए, तो वो कैसे हो सकता है। दुख कुफर में पड़ के सुख बका छोड़े इसका, तो दुनिया के भ्रम के दुख में पड़ करके अखंड सुख को छोड़े, अखंड सुख को छोड़ करके भ्रम के दुखों के प्रति ही जिनकी लालसा बनी रहती हो, तो ऐसा तो अनुरागिणियों का काम नहीं है। प्यारे जिनको मासुक तिने के प्यारे लगे वचन, जिनको अपने धनी प्रिय लगते हैं तो उनको उनके वचन भी प्रिय लगने चाहिए। सो कबो ना कहे बे और को मासुक प्यारा जिन, जिनको अपने मासुक प्यारा होता है, अपने प्रियतम के प्रति जो प्रेम करते हैं, तो वो उनके सुख की बात दूसरों से कभी भी नहीं बताते हैं। आशिक कबो ना करे ऐसी उल्टी बात, अनुरागिणी आत्मा ऐसी उल्टी, लटी और उल्टी वो एक ही बात है, तो वो कोई ऐसा करते नहीं है। कहने सुख लोकन को पाए बिछोहा हक जात, तो बिछोहा हक जात धामधनी से यदि वियोग भी हो जाए तो भी अनुरागिणी आत्मा किसी को लो, लोगों को सुख, उन, उनका क्या सुख है, अभी वियोग होने पर क्या दुख हो रहा है बताते फिरती नहीं है, ये समझना चाहिए। आशिक गुज मासुक का सो लेवता है रोए रोए, अनुरागिणी आत्मा होती है तो प्रियतम धनी के सुखों को लेती रो रो करके, कैसे भी हो दुख तकलीफ पा करके भी उनका सुख प्राप्त करना चाहती है, उनको उनको दर्शन हो, उनसे बातें सुने, तो इस प्रकार से वो चाहती रहती है। कितने भी दुख पड़े कभी उनके प्रति विश्वास डगमगाता नहीं है। ऐसी उलटी अकल आशिक की सुख कहे औरों को सोए, तो अनुरागिणियों की ऐसी उल्टी बुद्धि कैसे हो जाती है कि जब धामधनी के सुख, उनका दर्शन, उनके दर्शन हो, उनसे बात, उनकी बातें कुछ समझ में आई हो तो दुनिया को कहते फिरे उल्टा काम कैसे हो सकता है। ये निपट बातें रिजालियां सो अपना करी दिल धर, तो यहाँ एक ही शब्द है रिजालियां, तो वो थोड़ा सा कठिन। तो ये निपट, निपट का तात्पर्य तो निश्चित, ये बातें निश्चित ही रिजालियां अनुचित है, अनुपयुक्त है।
जो अपना करी दिल धरा, और हमने विचार करके किया है ऐसे, तो हम बिल्कुल नादान ऐसे भी नहीं है, हम जानते हुए हम कर रहे हैं। जैसी हुई हमसे खेल में तैसी हुई न के न के शेर, हमसे इस खेल में जैसी भूल हुई है ऐसा ऐसी भूल कोई करता ही नहीं है दुनिया में। हम राज्य के समक्ष बैठ करके कि अपने दिल में राज्य को रखना है या दुनिया को रखना है, तो वो हम समझ नहीं पा रहे हैं। दिल में रख राज्य को रखना चाहिए तो उनके स्थान पर दुनिया को रख रहे हैं, तो ऐसी भूल दूसरे कौन कर सकते हैं। आशिक कहावे आपको फेरे बुलावना भरतार। आशिक स्वयं को अनुरागिणी कहलाए और धामधनी बुलाते हो तो उनकी आज्ञा का उल्लंघन करें। फेरा, फेरे का मतलब फेरना, वो वचनों का पालन नहीं करना। बुलाया और बुलाने पर ना गए तो आज्ञा का पालन नहीं किया ना, कुछ काम किया कहा तो नहीं किया, तो ऐसा कोई करता नहीं। जिसका प्रेम हो तो ऐसा तो कोई करता ही नहीं है, ये तो बिल्कुल उद्दंडता हो जाती है। जाए न बोलाई खसम की सौ औरत बेतवार। कोई प्रियतमा हो और उसको प्रियतम बुला रहे हो तो वो उनके बुलाने पर उनके पास नहीं जाती है तो वो विश्वासी नहीं कहलाती नहीं है, वो अविश्वासी कहलाएगी। तो ऐसी अनुरागिणी आत्मा, ब्रह्मात्मा तो अनुरागिणी है, तो वो धामधनी के वचनों के विपरीत कार्य नहीं कर सकती। श्री कृष्ण कन्हैया लाल की
सो औरत बेतवार।
सो औरत बेतवार।
आशिक कहावे आपको।
आशिक कहावे आपको
फेरे बुलावना भरतार।
फिरे बुलावना भरतार।
जाए न बोलाई खसम की।
जाए न बुलाई कसम की
सो औरत बेतवार।
सो औरत बेतवार।
सो औरत बेतवार।
सो औरत बेतवार।
श्री कृष्ण कन्हैया लाल के, श्री निजानंद स्वामी के, श्री प्राणनाथ प्यारे के, shri5 navtanpuridham के, जगत गुरु आचार्य श्री एक सौ आठ Krishnamani ji Maharaj की।